जादूगर सकुरा अपने ज़माने में जब रिलीज हुई थी बड़ी पॉपुलर comics थी और बहुत सेंसेशनल comics थी। आज भी इसकी मार्केट डिमांड बहुत ज़्यादा है। तो ये जो क्लासिक नागराज वाला जो लुक है वो भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है इस समय फेसबुक, इंस्टाग्राम वगैरह पे। उस पर आप Prashant Comics यूट्यूब नाम से सर्च कर सकते हैं, इंस्टाग्राम वगैरह पे भी सर्च कर सकते हैं। आपका प्यारा सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों ने ये comics के फैंस नहीं थोड़ी बहुत पहचान दिलाई मुझे यूट्यूब पर, फेसबुक पर, वरना मुझे कौन जानता था, कोई नहीं जानता था। यूपी बिहार वाले भाइयों को स्पेशल सलाम। बिहार में तो मामा गांव है, यूपी में अपना घर है बनारस में। अब देखिए जादूगर सकुरा उस समय राज comics का इमेजिनेशन, तीन international branded hero Spiderman, Superman और बैटमैन कैद में दिखाई दे रहे हैं। कमेंट करके बताइए अगर आप वॉइस ओवर में इस वीडियो को सुनना चाहेंगे तो आपको मैं सुना दूंगा, अदरवाइज आज मूड है इसका डायरेक्ट नरेटिव करने का। ये जादूगर सकुरा डायलॉग बहुत अच्छा लिखा हुआ, पढ़ के थोड़ा आपको एंटरटेन करते हैं। कौन है या पागल बौना जादूगर? <laughs> तो ये सेंटेंस, कौन है यह पागल बौना जादूगर सकुरा जो विश्व विजय का सपना देख रहा है। मेट्रोपोलिस, गॉथम और spiderman. पृथ्वी से कई हजार वर्ष दूर सकुरा ग्रह। इस ग्रह के वासी सकुरा बौने अमर थे और जादूगरी विद्या में माहिर थे। आज इस ग्रह पर खुली अदालत लगी हुई। मैं सेनापति थ्रेशर, क्या नाम है थ्रेशर, इस समय गांव गेहूं का दौरी चल रहा है तो थ्रेशर वगैरह का चौचक यूज हो रहा है। विक्टार जादूगर को सकुरा गद्दार घोषित करता हूँ। इसने सकुरा वासियों की ज़िंदगियों से खेलना चाहा, सकुरा ग्रह को तबाह करना चाहा। हम इसे सजाए ग्रह निकाला देते हैं। हम इसकी जगह यह मनहूस शक्ल भी बिगाड़ देंगे और इसे सारी जादुई शक्तियाँ भी छीन लेंगे। तभी सेनापति ने हाथ सीधे की और किरणें कैद घेरा तोड़ती हुई विक्टर साकुरा के मुंह से टकराई और आश्चर्य, विक्टर सकुरा न केवल उस असहनीय पीड़ा को सह गया बल्कि उस घेरे से टूटते ही वह अपने सुरक्षा कवच में आ गया और वहाँ उपस्थित सभी सकुरा ग्रहवासियों को स्तब्ध छोड़कर सकुरा वहाँ से क्रूज कर गया। बौने ही बौने देख रहे हैं क्रिस्टल में कैद सू। फिर वह हीरा सकुरा को लिए सकुरा ग्रह की आकाशगंगा को पीछे छोड़ अनंत अंतरिक्ष में विलीन हो गया। और मेट्रोपोलिस सुपरमैन, आज तुझे नहीं छोड़ूंगा मिसाइल मैन।
वाशिस्टर ब्रिज की तरफ जा रहा है। ये ऐसे भी उड़ाने का इरादा रखता है तो बहुत बुरा है ना। और सुपरमैन के देखते ही देखते मिसाइल मैन की मिसाइलों ने पुल को ध्वस्त कर दिया। धूम। नाइन्टीज़ का दौर और उड़ते हुए जंप करते हुए सुपरमैन पकड़ लेता है उसे और मेट्रोपोलिस से दूर लेके आता है। ज्वालामुखी फेंक देता है, उसके अंदर भयानक धमाका होता है और सुपरमैन मुस्कुराता हुआ धुएं के गुब्बार से निकलता है। उफ, बहुत तबाही मचाई थी शैतान ने। मित्रों, क्रुकबॉन्ड वगैरह की comics भी आप देख सकते हैं मेरे प्लेलिस्ट में। क्लार्क केंट के रूप में आने का सोचता है, तभी वो हीरा ज़मीन में धंसता चला जाता है। सुपरमैन उस हीरो को निकालता है जो ज़मीन में तीव्र गति से धंस जाता है। हीरा निकाल के एक्सरे दृष्टि, एक्सरे से, अरे इसमें तो कोई मानव कैद है। शुक्रिया दोस्त, हा हा हा, मैं विक्टर साकुरा, अब तुझ मुझे केवल साकुरा भी कह सकते हो। हेलो, मैं सुपरमैन। और साकुरा उसे अपने ग्रह साकुरा से निकाले जाने की कहानी सुनाता चला गया। फिर वो हीरे को तोड़ देता है। सुपरमैन ने भी साकुरा को पृथ्वी के बारे में बताया। यह है पृथ्वी का भूगोल और मैं असामाजिक तत्वों से पृथ्वीवासियों की रक्षा करता हूँ। और तब आया साकुरा के दिमाग में एक शैतानी विचार, तो यह है पृथ्वी का सबसे बलशाली मानव, अगर मैं इसको कब्जे में ले लूँ तो पृथ्वी पर मेरा राज होगा। अगले ही पल, रुक जाओ सुपरमैन, अब तुम मेरे अधीन हो। और सुपरमैन मुस्कुराने लगा। क्यों टुंगू मास्टर, क्या हुआ? तुम्हें कैद करने के बाद मैं पृथ्वी पर राज करूँगा। सुपरमैन ने पलटकर अपने लबादे को फटकारा। साकुरा संभल कर कलाबाजियाँ खाता है और तेज़ी से सुपरमैन से टकराया, किंतु सुपरमैन ने उसे फूंक मार कर उड़ा दिया। अंगारा चार्ली की तरह लग रहा है थोड़ा थोड़ा। फिर भी वो सुपरमैन को फंसा ही लेता है। मेरे जादू के आगे तुम्हारी कुछ नहीं चलेगी सुपरमैन। उफ, यह क्या हो गया, मैं हिल भी नहीं पा रहा हूँ। हा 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 हा, अब पृथ्वी पर मेरी हुकूमत चलेगी। इस चैनल के सबसे बड़े फ़ैन शांतर भाई का एक कंप्लेन था कि वीडियो बहुत लंबी हो रही है, तो मैंने इसको शॉर्ट कर दिया है।
किंतु सुपरमैन की आवाज़ ने उसकी हंसी पर ब्रेक लगा दिया। तुम्हारी भूल है सकुरा, अभी पृथ्वी पर और भी रक्षक मौजूद हैं। हैं? कौन है वह? batman, spiderman और नागराज। गौथम शहर की वह रात्रि। यह समय है ब्रूस वाइन यानी ब्रूस वेन यानी बैटमैन की रात्रि गश्त का। जो ये बैटमैन कुछ कुछ काला प्रेत मनोज comics वाले, काला प्रेत और महाबली शेरा के भी कई comics है प्लेलिस्ट में। अब यह देखना है कि यह बैट सिग्नल किस लिए दिया गया। बढ़िया बढ़िया सीन, बहुत बढ़िया। टेन आउट ऑफ टेन मार्क्स मिलेंगे इस सीन को बनाने में। वो भी नब्बे की दशक की ये बहुत फेमस comics है। ये वो दौर था जब नागराज और राज comics वाले छाने की तैयारी कर रहे थे comics इंडस्ट्री इंडिया। तभी बैटमैन उस समय आश्चर्यचकित रह गया जब सुपरमैन तुम यहाँ और इतने असहाय, यह किसने किया? मैंने, और मेरा परिचय है जादूगर सकुरा। तभी एक पंच देता है बैटमैन को और परिचय देता है। बैटमैन भी बौनाराम की ठुकाई स्टार्ट कर देता है तबीयत से। तो जादुई शक्तियों के प्रयोग से बैटमैन को वो कैद कर लेता है और दोनों को लेकर के फिर से उड़ जाता है। यानी कि अब सुपरमैन और बैटमैन दोनों इसके कब्जे में हो जाते हैं। पीटर पार्कर पतला दुबला कॉलेज का लड़का। रेडियोधर्मी में परीक्षण के दौरान छात्र पीटर पार्कर को एक मकड़ी जो स्पाइडरमैन, तो स्पाइडरमैन की आपको स्टोरी सुना रहा हूँ कि स्पाइडरमैन स्पाइडरमैन पीटर पार्कर से कैसे बनता है। जो रेडियोधर्मी किरणों से नहा रही थी काट लेती है। विज्ञान के एक अनोखे चमत्कार के फलस्वरूप पीटर में उस मकड़ी की सारी शक्तियाँ और गुण आ जाते हैं और वास्तव में पीटर एक मानवीय मकड़ी बन जाता है। एफिल टावर, एफिल टावर पर रहता है और गाय बगाए स्पाइडरमैन के भी comics का एंजॉय हम लोग कर लिए। कोई पावरफुल बम रहता है उसको डिटेक्ट करता है स्पाइडरमैन। मेरी मकड़ इंद्री कह रही है कहीं कर, कुछ गड़बड़ ज़रूर है। और जब यह खबर उड़ी कि एफिल टावर पर बम फिट है, मैं पीटर पार्कर के रूप में यहीं मौजूद था। ऐसा भी हो सकता है कि इस पोल से अलग होते ही यह फट जाए या इसका टाइम कुछ ही सेकंड्स में पूरा हो जाए। खतरा टला, किंतु इतना खतरा स्पाइडरमैन को तो लेना ही पड़ेगा। खैर सही सलामत उतर तो गया यह।
किंतु अगले ही क्षण खतरा और बढ़ गया जब सकुरा ने वहाँ प्रवेश किया। स्विस बिजली की तेज़ी से स्पाइडरमैन के शरीर में हरकत हुई और अब उसने बम के साथ छलांग लगाकर उसे लपक लिया। फिर जैसे ही वह संभला, सकुरा ने उसे बर्फ़ की चट्टान में कैद कर लिया। हजारों आंखों के सामने सुपर हीरो स्पाइडरमैन गायब हो गया। बम को उतार तो लेता है स्पाइडरमैन, बट नीचे भीड़ लग जाती है। जादूगर सकुरा आकर उस पर कुछ किरणों का प्रहार करता है और स्पाइडरमैन को कैद करके वहाँ से लेकर उड़ जाता है। बर्फ़ की चट्टान में उसे कैद कर देता है और बम को लपक लेता है। भारत, दिल्ली शहर, जेमिनी सर्कस। नागराज, मुझे भारत देश बहुत अच्छा लगा, पर यह पोशाक मुझे बहुत अजीब लग रही है। जल्दी तुम्हें इसकी आदत पड़ जाएगी। अब तुम चुपचाप यह खे सर्कस देखो। अगला खेल हाथियों का था। हाँ, मज़ा आ गया। क्या अजीब व गरीब करतब दिखा रहे हैं ये जोकर। उसी क्षण पंडाल में एक तूफान ने प्रवेश किया। दर्शक उसे मनोरंजन ही समझ रहे थे। नागराज ने खतरे को सूंघ लिया। हा हा हा। किंतु उफ, यह क्या, यह कौन है? तूफान को कैसे खोल लाया यह? यह तो पागल हाथी है। रिंग में मौजूद बाकी के हाथी भी बेकाबू होकर भीड़ पर चढ़ दौड़े। चारों तरफ तबाही मच गई। पल भर में त्राही त्राही मच गई। बचाओ, नहीं, आ, भागो। नागराज ने वहीं पड़ी सलाखें उठाकर उस पर हाथियों का वार किया। बला की फुर्ती दिखाई नागराज ने। रिंग मास्टर लोऊ अल्बानो भी पीछे नहीं था। उसने रस्सी के फंदे से हाथियों को बेबस कर दिया। मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा जिसने मेरी बरसों की मेहनत पर पानी फेरा है। नागराज की तरफ तूफान के खौफनाक कदम बढ़े। हा हा हा, नागराज, क्या पिद्दी क्या पिद्दी का शोरबा। ओह, तो यह है इस सारी तबाही की जड़, पर यह है कौन? नागराज ने हाथ में पकड़ी सलाख उछाल फेंकी, किंतु बढ़िया सीन, साकुरा ऊपर हाथी पर और नागराज नीचे, head to head, game is on. Sakura तूफान की तरफ बढ़ते हर हथियार को काट देता था। बढ़िया सीन, नागराज हाथी को रोकते हुए, नहीं तो अब तक रोटी बना देता ये इसे। मेरा एक स्टूडेंट है जिसे ट्यूशन पढ़ाने जाता हूँ मैं, और किसी बात पे बोलता है रोटी बना दे, यानी उसका कहने का मतलब है कि जो भारी भरकम चीज़ें हैं वो किसी को पैर के तले दबा दें तो उसका रोटी बन जाता है। वो छोटा सा क्यूट बच्चा है, शॉर्ट्स पे मैंने उसका वीडियो अपलोड किया। ट्यूशन पर पढ़ाने जाता हूँ गाइस, शाम को होम ट्यूशन लेता हूँ, सुबह में एक प्राइवेट स्कूल उसमें पढ़ाता हूँ। खर्चा निकल जाता है बस। अगर आप लोग थोड़ी सी दरिया दिली दिखाएंगे, कृपा करेंगे तो चैनल भी मेरा चलने लगेगा आपकी बदौलत। अल्बानो पीछे कर देता है, नागराज तो धीरे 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 पस्त होने लगता है। नागराज उसका शुक्रिया अदा करता है। तूफान की तरफ दोनों लपकते हैं और ले पंच दे पंच देते हुए हाथी राजा का मतलब गुड़गोबर करने पे ही लगे होते हैं। तब तक तूफान बेचारा बेहोश हो जाता है, जान जाता है कि दो जो बेसुर लय और ताल वाले जो लोग हैं ये आज बर्गर ऑफ कर देंगे। सुरमाओं के खेल में चींटियों का क्या काम। आ, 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 अल्बानो के घायल होते ही नागराज ने सकुरा पर छलांग लगा दी। मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा हैवान। नागराज के वरिष्ठ मुक्कों से एक बार तो सकुरा बेदम हो गया। बोल कौन है तू शैतान बोने? सकुरा, जादूगर सकुरा। किंतु तभी धड़ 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 मौत का कुआं नाम का वह विशाल गोला तेजी से रिंग की तरफ बढ़ा। नागराज ने सकुरा को छोड़ा और ओह, मुझे अल्बानो को बचाना होगा। वह गोले और अल्बानो के बीच में खड़ा हुआ। धड़ धड़ाक। तो ये सीन और ये आवाज़ धड़ धड़ाक, ये हर comics में रहती थी और बड़ा मज़ा आता था पढ़ के। क्लासिक नागराज वैसे भी बेस्ट लगता था। गोला तो चूर चूर हो गया, किंतु एक शक्तिशाली प्रहार नागराज को भी लगा। आए Superman, batman, spiderman, ये सब क्या गोरख धंधा है भैया। तभी पंडाल सकुरा के अट्टहास से गूंज उठा। हा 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 हा। नागराज, देख रहे हो इन सर्वशक्तिमान मानवों की हालत। इन सब की ज़िंदगी मेरे हाथों में है। मैं चाहूँ तो उंगली की एक ही हरकत से इन्हें ख़त्म कर सकता हूँ। कहाँ छुप गया डरपोक बने, सामने आ तो जानूँ। तभी वहीं कहीं छिपी हुई सर्पी की तरफ भागी। नागराज और शैतान बौना गायब हो गया। अब निकल चलो यहाँ से, भाग चले। लेकिन वह दोनों जाके आगे नहीं भाग सके। उफ, ये जो सीन देख रहे हैं ये कई सारे comics कंपटीशन में आ चुका है, नागराज विसर्पी वाला। याद नहीं आ रहा, लेकिन उस, उस दौरान कॉन्टेस्ट भी होते थे फिगर्स वाले।
नागराज क्रोधित हो उठा, सकुरा मैं तुझे तड़पा तड़पा के मारूंगा, नीच सामने आ जा। विसर्पी के पांव चिंगारी से बुरी तरह जल गए थे। हा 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 नागराज, मुझे अब सामने आने की क्या ज़रूरत है, मैं इस पंडाल में आग लगा रहा हूँ, तुम सब इसमें जलकर भस्म हो जाओगे, मैं पृथ्वी पर फिर राज करूँगा। तभी पंडाल के एक कोने में आग लग गई। आग, और देखते ही देखते आग चारों तरफ फैलने लगी। हा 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 हा, और फैलने लगी सकुरा का अट्टहास। नागराज ने सर्कस को मिनी ट्रेन को चालू किया। मैं विश्व के इन महान योद्धाओं को जरूर बचाऊंगा, चाहे मेरी जान क्यों न चली जाए। नागराज की फुर्ती ने सुपरमैन के शरीर को संभाला और देख दोस्त नागराज, मेरी फिक्र मत करो, मुझ पर इस आग का कोई असर नहीं होने वाला। चुप रहो सुपरमैन, हमें जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलना होगा। फिर बैठना, समय बहुत कम है। स्पाइडरमैन, आग तेज़ी से जलती जा रही है, लो अलवाना, पंडाल कभी भी गिर सकता है। विसर्पी साक धाक ट्रेन के डिब्बे में बैठा करके स्टार्ट करके ट्रेन लेके चल देता है नागराज। और ओह, कुछ ही पलों में शैतान सकुरा ने बाहर निकलने के सभी रास्ते रोक दिए। उफ, गर्मी बढ़ती जा रही है। हा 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 नागराज, मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम नहीं बच सकते, तुम्हारी चिताएं यहीं बनेगी। लगता है नागराज ने हार मान ली। हे गुरु गोरखनाथ, हमें इस चक्रव्यूह से निकालो, लगता है आज नहीं बच पाएंगे। और तभी पंडाल एक दिव्य प्रकाश से चकाचौंध हो गया। वत्स उठो नागराज, मैं आ रहा हूँ। सेम ऐसा ही एस्ट्रोलॉजी, ज्योतिष और अध्यात्म में भी होता है। जब आप किसी भी शक्ति पर भरोसा करने लगते हैं, कोई दिव्य शक्ति, तो वो आपका साथ देने लगती है। फिर देखते ही देखते अब सब ठीक हो जाएगा। सर्कस की आग काबू में आ गई। गुरुजी धन्यवाद, आज शायद मानवता का अंतिम दिन होता। ऐसा कभी नहीं होता नागराज, जब तक तुम लोगों के रूप में सच्चाई के रूप में जीवित हो तब तक। मैं तुम्हारे सभी दोस्तों को स्वतंत्र कर देता हूँ। गुरु गोरखनाथ की शक्ति सुपरमैन से टकराई, बैटमैन भी स्वतंत्र हो गया, जिप जिप, स्पाइडरमैन भी निकल गया। उफ, यह किसी भी समय फट सकता था। और सारे वर्ल्ड वाइड स्टार्स भी धन्यवाद गुरुजी कहते हैं, जो शायद मेरे हिसाब से इंग्लिश या कोई दूसरी लैंग्वेज बोलते हैं, जर्मन, स्पेनिश, फ्रेंच वगैरह बोलते होंगे भाई। लेकिन हमारे हिंदी comics इंडस्ट्री की दाद देनी पड़ेगी, जो उनको भी धन्यवाद गुरुजी बुलवा दिया। बहरहाल एक शानदार प्रयास।
लो अल्बानो भी गुरु गोरखनाथ की कृपा से होश में आ गया था और विसर्पी के पाँव भी ठीक हो गए थे। धन्यवाद गुरु जी। लेकिन तभी जादूगर सकुरा बीच में टपक पड़ा। अब तुम सबको जलाकर भस्म कर दूंगा मच्छरों, साकुरा से टक्कर लेते हो। इससे पहले कि आग किसी को नुकसान पहुंचाती, अब मुकाबला मुकाबला टक्कर का है सकुरा, मुझसे नहीं जीत पाओगे। आग गोरखनाथ के हाथ में जब्त हो गई। फिर गुरु गोरखनाथ ने सकुरा को और मौका नहीं दिया। नागराज, मैं इसे यहाँ से लेके जा रहा हूँ, अब इसकी चिंता तुम मत करना। पर जाते जाते भी अपनी शैतानी से बाज नहीं आया सकुरा। देखते देखते अल्बानो का शरीर बढ़ने लगा। आश्चर्य, और साथ ही साथ उसके विचार भी बदलने लगे। हा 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 हा, तबाही मचा दूंगा विश्व में, साकुरा जिंदाबाद। बढ़िया सीन, नागराज और स्पाइडरमैन फ्रेम में दिखते हुए, बढ़िया फ्रेम, पूरा पंडाल को कवर किया हुआ ये बंदा। फिर वहाँ खड़ी निर्दोष लोगों की भीड़ को कुचलने लगा। गोलियों का कोई असर नहीं हो रहा इस दैत्य पर। सुपरमैन ने उसी कनपटी पे एक ज़बरदस्त प्रहार किया। सुपरमैन ने उसी कनपटी पे एक ज़बरदस्त प्रहार किया। मेरे इस वार से इसे बेहोश हो जाना चाहिए। लेकिन अल्बानो पर उस प्रचंड प्रहार का कोई असर नहीं हुआ। उफ, लगता है सकुरा ने इसे मेरी शक्ति का तोड़ दिया है। अल्बानो ने सुपरमैन को इसका पूरा मज़ा चखाया। उफ, इसने तो मुझे मच्छर की तरह उड़ा दिया है। बैटमैन और स्पाइडरमैन ने अल्बानो के चारों तरफ रस्सी और मकड़जाल का जाल बुनना शुरू किया। उन्हें आशा थी कि वे अल्बानो को इस तरह बेबस कर देंगे। उधर सुपरमैन फिर पलटा। इसके चेहरे पर लगे कुंडे खींच लूँ, इससे जरूर दर्द होगा। दर्द से चिल्ला पड़ा अल्बानो, आह! इस वक्त नागराज क्या कर रहा है? उफ, कुछ देर पहले तुमने मेरी जान बचाई थी दोस्त, लेकिन अब मानवता की खातिर मुझे एहसान फरामोशी करनी होगी। उफ, मेरे जहरीले दांत इसकी त्वचा को नहीं काट पा रहे हैं। दसियों हाथियों को मौत की नींद सुला सकने वाला नागराज का जहरीला वार भी निष्काम रहा। बस अब एक ही तरीका है इसे निपटने का। नागनाथ, नागानाथ। नागराज की कलाइयों से दोनों सेना नायक निकल चले अपनी सेना के साथ, और अल्बानो के खुले मुंह में प्रवेश कर गए हजारों नाग। इससे दूर हट जाओ नागराज और बैटमैन, इसके शरीर में बम बांध दिया है मैंने, बस यह फटने ही वाला है।
नागराज और बैटमैन ने स्पाइडरमैन का अनुसरण किया। यह बम अगर चल जाता तो एफिल टावर को गिरा देता और अगले ही क्षण बम फट गया, धड़ाम। लेकिन फिर भी अल्बानो टस से मस नहीं रहा, वो वहाँ खड़ा तबाही मचाता रहा, लेकिन अब ज़्यादा देर नहीं। पूरी शक्ति लगा दी है मैंने अपनी इस वार में। अल्बानो दूर जा गिरा। मुझे आश्चर्य है, मेरे वार से कुछ तो वार से तो कुछ नहीं हुआ होगा, ज़रूर कुछ बात है। चारों ने उसे घेर लिया। हैरान थे सुपरमैन, बैटमैन और स्पाइडरमैन। यह तो अब उठ भी नहीं पा रहा है, इसका शरीर भी नीला पड़ रहा है। लेकिन नागराज मुस्कुरा रहा था। तभी अरे इसके मुंह से तो सांप निकल रहा है और नागराज की आंखों में गायब हो रहा है। तभी नागराज ने बताया, हाँ दोस्तों, यही नागों का कहीं कारनामा है। जब मैंने इसे देखा इसकी बाहरी त्वचा अभेद्य हो गई है, तो मैंने नागानंद और नागनाथ को इसके मुंह में जाने के रास्ते इसके शरीर में भेजने का फैसला किया। इन्होंने शरीर के अंदर जाकर इसे मार दिया। अब फोटो सेशन का टाइम था, जो हा हा ही ही का समय होता है। इस तरह से हैप्पी एंडिंग हुई नाइन्टी की डिकेट्स की सुपर comics की। और रात्रि भोज ली मेरिडियन में नागराज जादूगर शकूरा का क्या हाल हुआ होगा। दोस्त उसकी फिक्र तुम मत करो, मुझे गुरुजी पर पूरा भरोसा है। अच्छा दोस्तों विदा, किसी अच्छे क्षणों में मिलेंगे। तो गाइज़ आपको ये comics कैसी लगी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अपना प्यार सपोर्ट करते रहिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye, जय हिंद।